कटिहार के आजमनगर प्रखंड क्षेत्र के केलाबाड़ी पंचायत के शिव मंदिर टोला इमाम नगर गाँव के पास ही 25 मीटर दूरी पर महानंदा नदी में भीषण कटाव हो रहा था, जिसको लेकर महानंदा विभाग और आजमनगर की टीम द्वारा जाँच कर कटावग्रस्त क्षेत्र पर कार्य को प्रारंभ किया गया। कार्य प्रारंभ होते ही ग्रामीणों की खुशी का माहौल प्राप्त हो गया और इमामनगर शिव टोला मंदिर टोला के ग्रामीणों की माने तो संतोषजनक कार्य हुआ है। ग्रामीणों का कहना है कि हमारे गाँव में 1500 से 2000 घर हैं और हम लोगों को चिंता सता रही थी कि कभी भी हम लोगों के घर में पानी घुस जाएगा और जान माल का काफी नुकसान हो सकता है। लोगों ने कहा कि जान का बचाव अब हो पाएगा। कार्य से ग्रामीण संतुष्ट हैं और बेहद ही खुश भी हैं।
इस कार्य से हम लोग बहुत संतुष्ट हैं, क्योंकि अगले साल भी बोरा तोरा गिरा हुआ था, कार्य नहीं हो पाया। इस बार हम लोग जितना मेहनत किए, बहुत जगह गए भी तो सुनवाई भी हुआ और हमारे अभी जय साहब या एस डी ओ साहब आए देखने के लिए और कार्य चालू किए तो इस कार्य से हम लोग संतुष्ट हैं। बहुत अच्छे कारोबार अभी चल रहा है काम और इस तरह से अगर ये काम चलते रह गया तो ये गाँव बच सकता है और बच जाएगा, इसमें कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है।
इमामनगर शिव मंदिर टोला के अंतर्गत पहला पार्ट टू असालगंज पुल के नज़दीक जो काम हुआ है, काम से हम लोग संतुष्ट हैं। और पार्ट टू में जो काम होना है, एक किलोमीटर इमामनगर शिव मंदिर टोला, इस पर कार्य नहीं हुआ है। इसमें मैं प्रशासन के सभी अधिकारियों से निवेदन करता हूँ कि वहाँ यथाशीघ्र काम करावे, जो तीव्र गति से काम करवाए, जो हम लोगों का जान माल बच सके। और काम जो अभी चल रहा है, इस काम से हम लोग पूर्णतः संतुष्ट हैं। और मैं आगे कटिहार के जिला पदाधिकारी जी, ये जल संसाधन विभाग के तमाम वरिष्ठ नेताओं से मेरा अपील है कि ये विनती को सुनते हुए कुछ काम को आगे और बढ़ाया जाए, जो हम लोगों का जान माल का नुकसान से बचना संभव हो सके।